Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. Cryptocurrency market में अगर आप लोग क्रिप्टोज में इन्वेस्ट करते हैं एंड रैंडम क्रिप्टोज परचेज करते हैं, वेल वो सबसे बड़ी मिस्टेक है। यहाँ पे जब हम लोग बात कर रहे हैं अपना crypto portfolio बनाने की, वेल अभी भी लेट नहीं हुए हैं। जहाँ पे हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं बिटकॉइन को to make a new all time high, जहाँ पे हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं बिटकॉइन को to reach around one lakh twenty five to one lakh fifty thousand dollars. अगर वो होता है तो अभी भी काफ़ी टाइम है for you to make profit from the cryptocurrency market. But उसी के साथ साथ एक छोटी सी चीज़ है जो आप लोगों ने याद रखना है, कभी भी कंपेयर नहीं करना है। कंपैरिजन इज समथिंग जो आपको कभी भी crypto मार्केट में एंटर नहीं करने देगी। जनरली हम लोगों ने देखा है कि आपने तो इतने प्राइस में क्रिप्टोज को परचेज करा, हम लोगों ने उस प्राइस में परचेज नहीं करा। What should we do? Should we enter the cryptocurrency market right now और not? And ये जो क्वेश्चन है इसकी वजह से काफी इन्वेस्टर कभी भी crypto मार्केट में एंटर नहीं कर पाए। Well still it is not too late. अगर हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं यहाँ पे the bull season to continue, जो कि एक्चुअली में स्टार्ट हो चुका है, तो यस प्रॉफिट अभी भी आपको मिल सकता है। डेफिनेटली उतना नहीं if you compare that to a person जिसने 2022 या 23 में इन्वेस्ट करा हो। What is the next step? Next step आता है क्रिप्टोज को परचेज करना एंड अपना एक portfolio बनाना। एक रिटेल इन्वेस्टर जिसके पास ज्यादा पैसे नहीं होते टू इन्वेस्ट, वो यहाँ पे सेलेक्टिव क्रिप्टोज परचेज कर पाता है, बट यहाँ पे वो रैंडम क्रिप्टोज परचेज करता है। He goes to the social media networks and वहां पे वो सर्च करता है कि कौन किस crypto के बारे में बता रहा है, उसके बारे में वो अपनी भी रिसर्च करता है थोड़ी बहुत, and then he goes and purchase that crypto. यहाँ पे ये रैंडम crypto जो है काफी लोगों के portfolio में, कोई एक crypto स्टोरेज crypto से, कोई एक डेक्स से, कोई यहाँ पे अगर हम लोग बात करें एआई से, कोई एक आरडब्ल्यूए से, बट कहीं पे भी एक जगह फोकस यहाँ पे नहीं देखने को मिलता। ऑन द अदर हैंड जो हम लोगों ने काम करा इन 2022 एंड 23, हम लोगों के लिए अपना portfolio संभालना काफी ज्यादा सिंपल हो गया। एक रिटेल इन्वेस्टर के पास यस डाइवर्सिफाई होनी चाहिए investment, not according to the cryptos but according to the categories of the crypto. Categories बहुत सारी हैं crypto मार्केट में, you will have to figure out कि कौन सी crypto कैटेगरी में आप लोगों को भरोसा है, कौन सा crypto ट्रेंड यहाँ पे आगे चलेगा। वेल, उसके अकॉर्डिंगली आपके पास 3 या 4 कैटेगरीज होनी चाहिए जहां पे आप लोग डाइवर्सिफाई करोगे। एंड ये करना क्यों इंपॉर्टेंट है, हम लोगों ने क्या करा अपने portfolio के साथ उसके बारे में भी बात करेंगे। बात यहाँ पे इंडिविजुअल क्रिप्टोज के बारे में भी करेंगे इन दी अपकमिंग वीडियोस। उन पर्टिकुलर crypto कैटेगरीज में कौन से ऐसे टॉप 3 altcoins हैं जो टॉप में चल रहे हैं, साइमल्टेनियसली मिड कैप क्रिप्टोज में कौन से क्रिप्टोज हम देखते हैं, एंड कुछ डीजेन क्रिप्टोज के बारे में भी बात करेंगे आगे की सीरीज में। बट सबसे पहले समझते हैं यहाँ पे कैटेगरीज। कैटेगरीज क्यों इंपॉर्टेंट होती है एंड जब आप अपना portfolio बनाने की सोचते हो, सबसे पहली चीज जो आप लोगों ने देखनी है इज दी कैटेगरी. अब वो क्यों, चलते हैं एक बार कॉइन मार्केट कैप में एंड बात करते हैं regarding how to make your crypto portfolio. Step 1, तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया है कॉइन मार्केट कैप एंड जैसे ही रिटेल इन्वेस्टर ये ओपन करता है he goes in front of many crypto जो बहुत अमेजिंग है। यहाँ पे हम लोग देखते हैं बिटकॉइन को, यहाँ पे हम देखते हैं इथीरियम को, यहाँ पे हम देखते हैं Solana, Cardano, ADA, Polkadot, Polygon Matic, AVAX and ऐसे बहुत सारे क्रिप्टोज हैं जो मार्केट में अवेलेबल है।
यहाँ पे अगर हम लोग बात करें टॉप 20 में भी बहुत सारे ऐसे क्रिप्टोज आते हैं जिनमें आप डाइवर्सिफाई कर सकते हो, बट क्या वो लिस्ट वहीं पे खत्म होती है? वेल नॉट एक्चुअली। यहाँ पे हम बात करते हैं मल्टीपल रिटर्न्स की, we go into the low cap cryptos. Mid cap and low cap cryptos का मिक्स आप लोगों ने बनाना पड़ता है। बट द प्रॉब्लम इज कि ये करते हुए कहीं ना कहीं हम पूरी खिचड़ी बना देते हैं अपने portfolio की। कोई एक crypto किसी कैटेगरी का पिक करा है, कोई एक crypto किसी और कैटेगरी का। यहाँ पे अपडेटेड रहना रिगार्डिंग दैट पर्टिकुलर कैटेगरी बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। जब एक सीजन आता है किसी एक पर्टिकुलर कैटेगरी का, हम लोगों को एक crypto बढ़ता हुआ दिखता है, साइमल्टेनियसली दूसरा crypto जो किसी और कैटेगरी में है वो फॉल होता हुआ दिखता है। हमारा टोटल इन्वेस्टमेंट एक्चुअली में मूव ही नहीं होता। एंड देन वी कंप्लेन कि हमने कैसे क्रिप्टोज परचेज करे हैं अपने portfolio में। Well the simple thing is कि आप लोग यहाँ पे कैटेगरीज को देखो, ना कि क्रिप्टोज को। वेल, जैसे ही हम लोग कैटेगरीज की बात करते हैं, मार्केट में कैटेगरीज भी बहुत सारी हैं। crypto मार्केट में आपके पास ऑप्शंस बहुत सारे हैं, इस चीज का जरूर ध्यान रखिएगा। And when you look out for an option, definitely यहाँ पे कैटेगरीज आपको बहुत हेल्प करती है। फॉर एग्जाम्पल हम लोग अपनी बात करें, हम लोगों ने यहाँ पे एआई में इन्वेस्ट करा, हम लोगों ने यहाँ पे गेमिंग में इन्वेस्ट करा, हम लोगों ने यहाँ पे मीम्स में इन्वेस्ट करा एंड हम लोगों ने यहाँ पे आरडब्ल्यूए में इन्वेस्ट करा। अब ये हमने क्यों करा एंड क्या चीजें इनमें चल रही है वो भी डिस्कस करेंगे। एंड एक और चीज आपको बता दें, हम लोग यहाँ पे टॉप altcoins में भी इन्वेस्टेड हैं। अब टॉप altcoins क्या है एंड इन कैटेगरीज का क्या फ्यूचर है ये आपसे डिस्कस करते हैं। But even going through the list, यहाँ पे आपको ये बता दें कि उतनी ही कैटेगरीज में आप लोग डाइवर्सिफाई करो जितने में आप अपडेटेड रह सकते हो। सो फॉर एग्जाम्पल आप कहीं ऑफिस में जाते हो एंड आपका बहुत टीडियस काम है, look out for two of the category. दो कैटेगरीज काफी होती हैं डाइवर्सिफाई करने के लिए if you are not investing much. But थोड़ा और इन्वेस्ट कर रहे हो एंड आपके पास थोड़ा बहुत टाइम है to research on them, well yes third category भी आप उसमें ऐड कर सकते हो। देन साइमल्टेनियसली लुकिंग इनटू कितना आपके पास टाइम है, आप यहाँ पे डाइवर्सिफाई कर सकते हो अच्छे से। बट I would again से चार से ज्यादा कैटेगरीज कहीं ना कहीं हैंडल करना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। हर कैटेगरी में अगर आपके पास तीन crypto भी हुए, that is twelve cryptos in your portfolio, which is a good number. जहां पे आपके पास थोड़ा मैनेजेबल आपका portfolio रहता है, साइमल्टेनियसली आप वहां पे जानते भी रहते हो कि कितना प्रॉफिट आपको हुआ है। एक crypto portfolio जिसमें 25 crypto हैं, ऑन अदर हैंड एक crypto portfolio जिसमें चार crypto हैं, well you can only imagine कि किसको मैनेज करना ज्यादा सिंपल होगा। अलॉन्ग विद दैट यहाँ पे आप लोग देखते हो कैटेगरीज को। एआई की अगर हम लोग बात करते हैं, डेफिनेटली एक ऐसा ट्रेंड है जो मार्केट में अभी करंटली ट्रेंडिंग में चल रहा है। क्या ये ट्रेंडिंग में चलेगा बाय द एंड ऑफ 2024 या 25, या ये एक बबल है जो मार्केट में बर्स्ट हो जाएगा? Well that is the first question which you should ask yourself. यहाँ पे हम खाली एआई की बात नहीं कर रहे, यहाँ पे हम किसी भी कैटेगरी की बात कर रहे हैं। सो फॉर एग्जाम्पल हम गेमिंग की बात करें, क्या गेमिंग एक ऐसा ट्रेंड है जो कंटिन्यू रहेगा या गेमिंग का ट्रेंड मार्केट में खत्म हो जाएगा? प्रीवियसली भी हम लोगों ने ये देखा था, इसी को रेफरेंस में लेके आपको समझाते हैं। एनएफटीज का जब ट्रेंड आया, everybody started to buy NFT cryptos. Metaverse का जब ट्रेंड आया, everybody started to buy the crypto जो मेटावर्स में काम कर रहे हैं। बट वो बर्स्ट हुआ एंड जैसे ही वो बर्स्ट हुआ लोगों को समझ में नहीं आया कि अब नेक्स्ट मूव हम लोग क्या करें in the cryptocurrency market.
टू कीप दैट सिंपल तभी बोलते हैं कि अपने portfolio में ऐसा डिजाइन करके चलो कि आप लोग अपडेटेड रहो अबाउट दी कैटेगरी. एआई की बात करें तो definitely one of the trending category, one of the category जिसका फ्यूचर काफी अच्छा लगता है एंड उसके पीछे एक रीजन बहुत सिंपल है। एआई में अभी भी हम लोगों को काफी अपग्रेड्स देखना बाकी है, कौन से crypto के साथ क्या मिक्स एंड मैच होता है वो देखना बाकी है। वेल, अगर एआई का ट्रेंड यहाँ पे कंटिन्यू रहता है, लुकिंग इनटू कि काफी अपग्रेड्स इसमें आ रहे हैं, हाल फिलहाल में भी बात करें तो चैट जीपीटी से भी हम लोग आगे बढ़ चुके हैं। बट यस, क्या ये ट्रेंड कंटिन्यू रहता है? Well, if you look towards the development, definitely यहाँ पे एक ट्रेंड जो है वो कंटिन्यू होता हुआ दिखता है एंड उसी के साथ साथ यहाँ पे काफी क्रिप्टोज हैं जिनकी तरफ आप देख सकते हो। आज हम कोई इंडिविजुअल crypto के बारे में बात नहीं कर रहे, डेफिनेटली उसके बारे में हम अलग से बात करेंगे, जहां पे हम टोटल 9 क्रिप्टोज के बारे में बात करेंगे in every category, 3 top cryptos, 3 mid cap cryptos and 3 degen cryptos in every category जो आज के टाइम में अवेलेबल है। सो उसके बारे में हम उस दिन बात करेंगे। बट यस, आज के टाइम में ये समझना जरूरी है कि क्यों कैटेगरी वाइज। अब हम बात करते हैं regarding the gaming crypto. Gaming crypto एक ऐसी कैटेगरी है जो हर बुल सीजन में काफी अच्छे रिटर्न देती है। यहाँ पे एक लौती कैटेगरी है जिसकी सब कैटेगरीज भी मार्केट में अवेलेबल है। So for example gaming platform की आप अलग से एक कैटेगरी बना सकते हो, उन क्रिप्टोज की एक कैटेगरी बना सकते हो जिसमें खाली सिंगल गेम है, उन क्रिप्टोज की भी आप कैटेगरी बना सकते हो जिसमें मल्टीपल गेम्स हैं and on top of that यहाँ पे लॉन्च पैड्स भी काफी अवेलेबल है। तो यस, चार सब कैटेगरी जो है वो हम बहुत ईजिली देखते हैं इस पर्टिकुलर कैटेगरी में। एंड गेमिंग का बहुत सिंपल सा रूल है, कोई एक गेम जो चल गया मार्केट में, वेल डेफिनेटली यहाँ पे एक अपसाइड हमें देखने को मिल सकता है। एंड हाल फिलहाल में काफी मेजर गेम्स हैं जो मार्केट में लॉन्च हो रहे हैं, काफी अच्छे गेम्स हैं, काफी अच्छे ग्राफिक्स उनके हैं एंड डेफिनेटली एक अपसाइड हम देखते हैं जहां पे ये चीजें जो है वो डेवलप होती हैं, बेटर होती हैं, वहां पे हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं अब प्राइस जंप। जहां पे हमने एआई की बात करी थी, जैसे मार्केट में एआई आ तो गया है बट उसमें काफी अपग्रेड्स अभी हम देख रहे हैं। साइमल्टेनियसली गेमिंग गेम्स हम जब खेलते हैं तो बहुत अच्छे लगते हैं, but as the technology grows यहाँ पे गेम्स के ग्राफिक्स भी इंक्रीज होते हैं, sound quality and everything they also get upgraded and उसी वजह से हम लोग यहाँ पे गेमिंग क्रिप्टोज को देखते हैं। गेमिंग क्रिप्टोज का ट्रेंड हर बार आया है, गेमिंग क्रिप्टोज को आप इग्नोर नहीं कर सकते in the cryptocurrency market, that is one thing which you should know. And यहाँ पे गेमिंग में बहुत सारे क्रिप्टोज हैं, काफी ऐसे लोग भी हमने देखे हैं जिनका complete portfolio is in this category, इसके अलावा वो किसी और कैटेगरी में इन्वेस्ट नहीं करते and they are happy with it because वो जानते हैं कि जब भी मार्केट में एक बुल सीजन आएगा, जहां पे बिटकॉइन अपना एक नया पीक बनाएगा, ऑल्ट सीजन आएगा, वहां पे हम लोग गेमिंग क्रिप्टोज को भी बढ़ते हुए देखेंगे। साइमल्टेनियसली हम लोगों ने बात करी रिगार्डिंग दी मीम टोकन्स। अब मीम सीजन अलग से आता है, जैसे हम लोगों ने बात करी बिटकॉइन, यहाँ पे बिटकॉइन के डोमिनेंस को हम लोग देखते हैं, ऑल्ट सीजन की हम लोग बात करते हैं, वहीं पे हम लोग बात करते हैं मीम सीजन की।
मीम कॉइन्स एक्चुअली में करते क्या है? वेल, कुछ भी नहीं करते, उनकी कम्युनिटी सारा काम करती है। कम्युनिटी जो है वो लोगों तक अवेयर करती है about the token and then people start to FOMO in. लोग यहाँ पे देखते हैं इसका प्राइस काफी कम है, वो काफी अच्छी मार्केट कैप रैंकिंग में, and they go and start buying. एक न्यूज कहीं से निकल के सामने आती है कि इस पर्टिकुलर मीम टोकन में इतना ज्यादा प्रॉफिट एक आदमी ने कमाया, एंड उसके बाद क्या होता है, फियर ऑफ मिसिंग आउट। यहाँ पे लोग अपने पोर्टफोलियो से उतना ज्यादा खुश नहीं है, बाकी का आदमी इतना प्रॉफिट कैसे कमा रहा है उससे ज्यादा दुखी है। ये एक डायलॉग था इन थ्री इडियट्स, बट वो चीज कहीं ना कहीं यहाँ पे मीम टोकन्स में होती है, wherein people are not happy with their portfolio, but वो यहाँ पे देखते हैं यार अगले ने इस मीम टोकन से इतना ज्यादा प्रॉफिट कमाया, हम भी थोड़ा बहुत पैसा लगा देते। हाल फिलहाल में हमने देखा यहाँ पे बुक ऑफ मीम्स को वो करते हुए, हाल फिलहाल में हमने देखा डब्ल्यू आई एफ को वो करते हुए, पेपे को करते हुए, बॉन्क को करते हुए। Well luckily for us W I F and Bonk में हम लोगों ने काफी अच्छा प्रॉफिट कमाया, but that does not mean कि हम लोग अपना प्रॉफिट नहीं निकालते। मीम crypto, मीम कैटेगरी एक ऐसी कैटेगरी है जिसमें अगर आप लोग इन्वेस्ट करते हो, इंश्योर आपने ये करना है कि आप उसमें से प्रॉफिट भी बाहर निकालो, बिकॉज यहाँ पे परचेज करके लोग रुके रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक ट्रेंड जो है वो मार्केट में चलता है, एक क्वेश्चन जो है वो मार्केट में चलता है, क्या शिबा यहाँ पे वन डॉलर रीच करेगा? वेल, किसी आदमी ने अगर दस डॉलर का यहाँ पे शिबा परचेज करा है, वो भी यही सपना देखता है शिबा वन डॉलर का कब पहुंचेगा। Well what will happen in the future, Shiba यहाँ पे पंप करेगा, हो सकता है एक जीरो भी आगे से एलिमिनेट करे, बट वो आदमी शिबा को सेल ऑफ नहीं करेगा, because he will be waiting for that unrealistic target जहां पे शिबा कभी नहीं पहुंचता ऑफ वन डॉलर, एंड वो वापस से शिबा जो है बाउंस बैक करेगा। उसके पास कोई और ऑप्शन नहीं रह जाएगा other than to hold Shiba. And ये एक रियलिटी है जो आपको पता होनी चाहिए। मीम टोकन्स में ये बहुत बार होता है, बहुत बार हम लोगों ने देखा है, and this was an example of Shiba. But यहाँ पे अगर हम लोग बात करें बॉन्ग की, मेनी पीपल से कि अब बॉन्ग जो है वो टेन सेंट्स तक तो पहुंच ही जाएगा या वन सेंट तक पहुंच जाएगा। They do not see the market cap. Market cap बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, टोकनॉमिक्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। सो यस, अगर आप मीम टोकन्स में इन्वेस्ट करते हैं, इंश्योर ये करिएगा कि आप लोग मार्केट से प्रॉफिट निकालें। तो these are three of the category, जहां पे हमने पहले बात करी एआई क्रिप्टोज को लेके, सेकंड हमने बात करी गेमिंग क्रिप्टोज को लेके, थर्ड हमने बात करी मीम टोकन्स को लेके। मीम टोकन्स में हमने ज्यादा इन्वेस्ट नहीं करा, बट द लास्ट कैटेगरी जिसके बारे में हम लोग बात करते हैं is the R W A, in fact the second last category. Last में आते हैं टॉप ऑल्ट कॉइन्स। अब क्या है टॉप ऑल्ट कॉइन्स वो भी बात करेंगे, बट आर डब्ल्यू ए का ट्रेंड मार्केट में आया जब से ब्लैक रॉक ने यहाँ पे बोला regarding the tokenization of asset. सुनने में बहुत इंटरेस्टिंग लगता है, थियोरेटिकली सुनोगे तो आपको ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा लगेगा। इनफैक्ट आप यहाँ पे आग बंद करके क्रिप्टोज भी परचेज करने लग जाओगे, बट जहाँ पे प्रोज होते हैं वहाँ पे कॉन्स भी होते हैं। एआई की हमने बात करी, हम बात करते हैं अपग्रेड्स की, बट साइमल्टेनियसली अगर कोई गवर्नमेंट यहाँ पे एआई को बैन कर देती है, what is the future. Simultaneously हम लोगों ने बात करी गेमिंग क्रिप्टोज को लेके, जहाँ पे काफी बड़े गेम्स की भी हम लोगों ने बात करी, बट कोई भी अगर इंटरेस्टिंग गेम मार्केट में नहीं आता, व्हाट इज द फ्यूचर। हम लोगों ने यहाँ पे बात करी मीम टोकन्स को लेके, जहाँ पे हम लोग बात करते हैं कम्युनिटी की। कोई कम्युनिटी अगर अलग हो जाती है तब क्या होगा इन मीम टोकन्स का। वेल, प्रोज एंड कॉन्स हमेशा आपको पता होने चाहिए। आज के टाइम में लोग बात कर रहे हैं आरडब्ल्यूए को लेके because of BlackRock.
यहाँ पे लोगों को ये मानना है कि ब्लैक रॉक जो है इनमें से कोई क्रिप्टोज या टोकन जो है वो परचेज करेगा, या यहाँ पे टोकनाइजेशन की जहाँ पे बात होती है उनका ये मानना है कि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट ज़रूर आ सकती है, but simultaneously we should know the cons as well. जहाँ पे एसईसी कभी भी ये नहीं चाहता कि crypto जो है वो वर्ल्ड वाइड ऑल फैले। यहाँ पे हम लोग बात करते हैं टोकनाइजेशन ऑफ एसेट्स की, जो कि कहीं ना कहीं आ जाता है थियोरेटिकली इन सिक्योरिटी। एंड आप लोगों को पता है एसईसी उसके बारे में क्या माइंड लेके चल रही है। यहाँ पे यस एक क्वेश्चन मार्क जरूर आता है, इस कैटेगरी में एक क्वेश्चन मार्क जरूर आता है एंड यस उसको अपने माइंड में रखना है। अगर ये कैटेगरी ग्रो होती है तो यस डेफिनेटली काफी ज्यादा अपसाइड हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा, because it will open a new door of an opportunity. But उसी के साथ साथ अगर एसईसी यहाँ पे जंप इन करता है, वेल वहां पे खतरा आपका इंक्रीज हो जाता है। Something for you to understand, जब भी आप अपना portfolio बनाते हो the number one thing which you need to do is select the category. Category आपने सेलेक्ट कर ली, उसके बाद crypto सेलेक्ट करने में कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। साइमल्टेनियसली आप लोगों को याद होगा कि हम लोग यहाँ पे बात करते हैं रिगार्डिंग दी top altcoins. जैसे कि आप लोगों को याद होगा हम लोग यहाँ पे पांच अलग-अलग कैटेगरीज की हमेशा बात करते हैं। एआई की हमने बात करी, गेमिंग की हमने बात करी, आरडब्ल्यूए की बात करी, मीम टोकन्स की बात करी एंड बात करते हैं हम लोग टॉप ऑल्ट कॉइन्स को लेकर। What are top altcoins? हम लोग बात तो करते हैं बट कभी हम लोगों ने इसको समझने की कोशिश नहीं करी। जहां पे हम बिटकॉइन इथीरियम को देखते हैं, डेफिनेटली आज के टाइम में एक रिटेल इन्वेस्टर इनमें इन्वेस्ट नहीं करना चाहता। बिटकॉइन में हम लोगों ने इन्वेस्ट करा जब इसका प्राइस काफी कम चल रहा था। In fact till the time bitcoin यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स तक आया तब तक हम लोगों ने यहाँ पे अच्छे से डीसीए करा। Almost every week we were buying bitcoin because हम लोग एक लॉन्ग टर्म होल्डर हैं ऑफ बिटकॉइन। साइमल्टेनियसली हम लोगों ने इथीरियम में भी इन्वेस्ट करा, बट एक रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पे जाता है मल्टीपल एक्सेस, उसके लिए वो जाता है टू दी ऑल्ट कॉइन। अब यहाँ पे टॉप ऑल्ट कॉइन्स में डेफिनेटली आपके पास काफी ऑप्शंस आते हैं। टॉप हंड्रेड की बात करें तो काफी अलग-अलग कैटेगरीज आती है, जहां पे हम मीम टोकन्स को भी देखते हैं, गेमिंग क्रिप्टोज को भी देखते हैं, एल वन्स को भी देखते हैं, साइमल्टेनियसली एल टूज को भी देखते हैं। पॉलीगॉन मैटिक हो गया, ओपी हो गया, आर्बिट्रम हो गया। यहाँ पे अगर हम लोग थोड़ा सा और नीचे जाएं, near protocol another layer one, यहाँ पे आते हैं स्टोरेज क्रिप्टोज भी, जहाँ पे हम लोग देखते हैं आरवीव को। आरवीव एंड फाइल कॉइन दो प्रोमिनेंट प्लेयर्स वहां पे नजर आते हैं। एंड इसी के साथ साथ कुछ ऐसी कैटेगरीज भी हैं जिनके हमने टॉप ऑल्ट कॉइन्स पिक कर रखे हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अगर हम लोग बात करें डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस की, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस की, अब वहाँ पे हमने ज़्यादा क्रिप्टोज परचेज नहीं करें, एक या मैक्सिमम दो crypto वहाँ पे परचेज करें एंड वो हम होल्ड करते हुए चल रहे हैं बिकॉज उस कैटेगरी में हम लोगों को भरोसा है, बट यस उतना भी नहीं है कि वहाँ पे हम ज़्यादा क्रिप्टोज परचेज करें। एक crypto इन दैट कैटेगरी जिस पे आपको भरोसा है, बट यस साइमल्टेनियसली आपके पास वहां पे ज्यादा ऑप्शन नहीं होते, तो ये कोई भी बुराई नहीं है, वहां पे खाली आप एक crypto परचेज करके भी चल सकते हो। वेल दिस इज समथिंग जिसके बारे में आपने खुद ब खुद स्टडी करना है। आपके अकॉर्डिंगली टॉप ऑल्ट कॉइन्स या एक ऐसी कैटेगरी जहां पे आपके पास एक मिक्स बैग हो, उसमें आप कौन-कौन से क्रिप्टोज परचेज करोगे, उसमें आप कौन-कौन सी कैटेगरीज देखोगे। कैटेगरी वाइज जहां पे आप क्रिप्टोज परचेज करते हो वहां पे आपके पास दो या तीन मेजर एडवांटेजेस आपको मिलते हैं। सबसे पहला, आप यहाँ पे अपडेटेड रहते हो, आपको पहले से पता होता है कि क्या होगा उस crypto का।
जैसे बोलते हैं ना, a bad crypto in a good category can give you a better return than a good crypto in a bad category. And ये एक्चुअली में ट्रू है जहां पे हम लोग बात करते हैं cryptocurrency मार्केट की। एआई क्रिप्टोज के बारे में कोई नहीं जानता था। 2022 में जहां एंड में जब चैट जीपीटी सामने आया, वहां से लोगों ने बात करनी शुरू करी अबाउट एआई एंड पूरा की पूरी कैटेगरी जो है वो ग्रो करती रही। आज के टाइम में भी एआई कैटेगरी में काफ़ी अपसाइड हमें देखना बाकी है, but yes many people believe कि वहाँ पे एक अपसाइड आएगा। टोकन्स या crypto सेलेक्ट करते हुए डेफिनेटली आप उसके टोकनॉमिक्स देखें, उसके डेवलपर्स देखें, बट उसी के साथ साथ वो इंश्योर ये करें कि वो पंप एंड डंप crypto ना हो। पंप एंड डंप crypto जहाँ पे आते हैं वहां पे आप लोगों का मोटिवेशन ब्रेक होता है एंड आप लोग क्वेश्चन करते हो अपनी रिसर्च को। सो यस, वो चीज जरूर माइंड में रखें। The second biggest advantage is कि आप ऐसा portfolio बना सकते हो जो आपके लिए मैनेजेबल हो। सो फॉर एग्जाम्पल आप तीन crypto अलग अलग कैटेगरीज में इन्वेस्ट करते हैं, हर कैटेगरी में आपके पास तीन क्रिप्टोज हैं। टोटल आपके पास कितने crypto हुए? नाइन क्रिप्टोज। अब नौ crypto जो है वो मैनेजेबल है, जहां पे आप लोगों को ये भी पता होगा कि किस प्राइस पॉइंट में आपने परचेज करा है, पूरी कैटेगरी का फ्यूचर क्या है। यहाँ पे अगर एआई या गेमिंग के बारे में कोई नेगेटिव न्यूज सामने आती है, you know when to exit from the market. On the other hand एक पर्सन जिसने रैंडम क्रिप्टोज परचेज कर रखे, दो शायद एआई के परचेज कर रखे, एक कहीं और का परचेज कर रखा है, वो हमेशा एक कंफ्यूजन में रहेगा कि उसका portfolio तो इंक्रीज हुआ ही नहीं, अब वो मार्केट में सेल क्यों करे। On the other hand you will be updated. ये बहुत बड़ा एडवांटेज आपको मिलता है। The third biggest advantage market में जब पीक आता है, यहाँ पे पूरी कैटेगरी में पीक आता है। हम लोगों ने प्रीवियसली भी देखा। मेटावर्स की अगर हम लोग बात करें एक एग्जाम्पल के तौर पे, सैंडबॉक्स माना दो major player previous bull season में जहां पे हम मेटावर्स को देखते थे, दोनों ने यहाँ पे दिसंबर में अपना प्रीवियस ऑल टाइम हाई बनाया। सो यस, ये कहना काफी ज्यादा सिंपल है कि एक पूरी कैटेगरी जो है वो पीक करती है एक टाइम में, एंड आप लोगों को पता होता है कि मार्केट से एग्जिट कब करना है। सो यस, वो थर्ड एडवांटेज है जो आपको मिलता है when you select the categories. आज के लिए इतना ही रखते हैं, कल हम बात करेंगे रिगार्डिंग ईच इंडिविजुअल कैटेगरी। अब उन कैटेगरीज में ऑल्दो काफी ज्यादा क्रिप्टोज हैं, बट हमारे पास रिक्वेस्ट आई है फ्रॉम अ रिटेल इन्वेस्टर जो ये बोलता है कि हम लोग तो ज्यादा क्रिप्टोज नहीं देखते। वेल, हम लोग भी कम क्रिप्टोज के बारे में बात करेंगे, इंडिविजुअल क्रिप्टोज के बारे में बात करेंगे, तीन अलग अलग स्लॉट बनाएंगे। एक वो crypto जिनमें रिस्क थोड़ा कम रहता है, एक वो crypto जो मिड कैप रेंज में आते हैं जो आपको शायद उससे ज्यादा रिटर्न दे सकते हैं, and the third category is the degen cryptos. Well, जैसे बोलते हैं दी cryptocurrency मार्केट, मार्केट में अगर आप आए हो तो रिस्क तो लेना बनता है, बिकॉज फ्यूचर किसी ने भी नहीं देखा। क्या पता बिटकॉइन आप यहां से ऊपर ना जाए, क्या पता बिटकॉइन यहाँ पे वन लाख डॉलर जो है वो टच ना करे। ऑन दी अदर हैंड क्या पता बिटकॉइन यहाँ पे five hundred thousand dollar touch कर जाए। Well, nobody has seen the future. So yes, जितना भी पैसा आप डालते हो in the cryptocurrency market, ensure ये करिएगा कि वो पैसा ज्यादा ना हो, उतना ही इन्वेस्ट करें जितना you can actually afford to lose, and तभी आप लोग यहाँ पे होल्ड कर पाओगे, तभी आप मार्केट में प्रॉफिट ले पाओगे। यस, आपने एग्जिट भी करना पड़ेगा इन दी मार्केट, ये चीज भी याद रखिएगा। विद दैट्स इट गाइज, आज का video करते हैं पे एंड। आई होप आपको video अच्छा लगा हो। video अच्छा लगा हो तो video को लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.